सफलता समस्याओं से भागने के बजाए उसमें औसर खोजने से आती है दोस्तों जीवन में उस वैक्ति के लिए औसर के होने या ना होने के कोई माइने नहीं होते जो उनका उप्योग ही नहीं करना जानता जीवन में हर कोई चाहता है कि उसके जीवन में मन चाही सफलता पाने के लिए औसर मिले यह औसर अमूमन हर किसी के जीवन में कभी न कभी किसी न किसी रूप में जरूर आता है लेकिन अक्सर लोग उसे छोटा समझ कर नजर अंदाज कर देते हैं जबकि आसर कभी भी छोटा या बड़ा नहीं होता है। जीवन में जब कोई आसर निकल जाता है तो हमारे पास पस्ताने के सिवा कुछ भी नहीं होता। फिर चाहे हम कितने भी अपने हाल की दुखाई देते फिरें दुबारा आपके पास नहीं आता है। दोस्तों आसर की रह देखने वाले लोग साधान होते हैं। जबकि आसाधान लोग आसर का इंतिजार नहीं करते बलकि खुद आसर पैदा करते हैं। जीवन में मिलने वाली नाकाम्याबी आपके लिए महज एक आसर है। एक बार फिर से बुद्धिमानी के साथ नई सुरुआत करने के लिए। जीवन में आसर का मिलना मुश्किल जरूर होता है। लेकिन एक आसावादी वैक्ती कभी भी इसे खोता नहीं है। क्योंकि उसे मालूम है कि ये दोबारा कभी उसके दरवाजे पे नहीं आएगा। दोस्तों ये मान्याता है कि जीवन में मिलने वाले आउसर के बाल सामने की ओल होते हैं, जबकि पीछे से वो गंजा होता है, ऐसे में जब कभी आपके सामने आउसर आए तो उसे सामने से पगड़ो, नहीं तो जाते समय इंद्रे भी उसे नहीं पगड़ पाये थे। कई बार लोग जीवन में बड़े आउसरों को पाने की राह तकते हैं, जबकि हकीकत में कभी आउसर बड़ा या छोटा नहीं होता, बलकि ये तो आपके उपर निर्वर करता है कि आप छोटे से छोटे आउसर का कैसे उप्योग करके उसे अपने लिए बड़ा बना लेते हैं क्योंकि जे के मानुमंत्रा ऐसा ही वीडियोज लेके आते रहता है जो हमारे जीवन में कहीं न कहीं कोई न कोई बहुत बड़ा इंपेक्ट पहुँचाते हैं